भारतीय रेलवे की तरफ से एक नई सुपरफास्ट ट्रेन का संचालन शुरू होगा और यह ट्रेन राजस्थान से पुणे के बीच चलेगी। इस वीडियो अपडेट में बात करेंगे इस ट्रेन के डिटेल्स के बारे में, जो कि दिवाली के शुभ अवसर पर उससे पहले पैसेंजरों के लिए चलाई जानी है। उससे पहले हमारे इस चैनल को नहीं किया सब्सक्राइब तो कर लें सब्सक्राइब। रेलवे की तरफ से एक नई स्पेशल ट्रेन की शुरुआत की जाएगी, जो कि उत्तर पश्चिम रेलवे की तरफ से दिवाली पर चलाया जाएगा। ट्रेनों में भीड़ को देखते हुए राजस्थान के जोधपुर रेलवे स्टेशन से पुणे के लिए एक नई स्पेशल ट्रेन चलेगी। यह ट्रेन दोनों ही दिशाओं में चलाई जाएगी, जो कि पूरी तरह से वीकली फेस्टिवल स्पेशल ट्रेन रहेगी। ऐसे में यह ट्रेन ट्रेन नंबर zero four eight zero seven के साथ जोधपुर से पुणे के लिए और ट्रेन नंबर zero four eight zero eight के साथ पुणे से जोधपुर के लिए दूसरे दिशा में चलेगी। ट्रेन का जो टाइम टेबल रेलवे की तरफ से जारी किया गया है, उसके अनुसार यह ट्रेन जोधपुर से पुणे के लिए 25 अक्टूबर से लेकर 15 नवंबर के बीच जोधपुर से शुक्रवार को दोपहर में यह ट्रेन रवाना होगी, जो कि शनिवार को रात ग्यारह बजकर दस मिनट पर पुणे जंक्शन पहुंचेगी। इसके साथ ही यह ट्रेन दूसरे दिशा में zero four eight zero eight के साथ पुणे से जोधपुर के बीच साप्ताहिक स्पेशल ट्रेन बनकर 17 नवंबर तक कुल चार फेरा चलाई जाएगी, जहां पर कि पुणे से प्रत्येक रविवार को यह ट्रेन रात बारह बजकर तीस मिनट पर रवाना होकर सोमवार को सुबह में यह ट्रेन चार बजकर पचास मिनट पर जोधपुर को आएगी। ऐसे में इस ट्रेन के रूट और स्टॉपेज के डिटेल्स की बात करें तो यह ट्रेन रास्ते में मेड़ता रोड, डेगाना, मकराना, नवा सिटी, जयपुर, दुर्गापुरा, सवाई माधोपुर, कोटा, भवानी मंडी, रतलाम, वडोदरा, भरूच, सूरत, वापी, पालघर, पनवेल, लोनावला और अन्य छोटे रेलवे स्टेशनों पर इसका स्टॉपेज रहेगा। इसमें कोच कंपोजिशन की बात करें तो चार जनरल क्लास के कोच के साथ साथ स्लीपर के कोच भी लगाए गए हैं और थर्ड एसी का भी इसमें सुविधा मिलेगा। यह वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताएं। नई ट्रेनों के लेटेस्ट अपडेट के लिए हमारे इस चैनल को करें सब्सक्राइब।